Hi everyone, welcome back my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इरेडा के बारे में, यानी कि Indian renewable energy development agency limited के बारे में। दोस्तों, नाम से ही क्लियर है, रिन्यूएबल एनर्जी को डेवलपमेंट करना इसका काम है और ये पैसे के थ्रू ये काम करती है, यानी कि फाइनेंस करता है, लोन देता है और इस प्रकार से कंपनी का बिजनेस देखने को मिलता है। 1.78 परसेंट के स्टॉक में गिरावट देखने को मिलता है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। आप देख सकते हो ओपनिंग के बाद डायरेक्ट स्टॉक में प्रेशर ही बनता है। यहाँ पे इन्वेस्टर सेलिंग साइड से थोड़ा ज़्यादा प्रेशर लगा रहे हैं, इसके पीछे क्या है वजह देखेंगे आगे इस वीडियो में। तो अभी बाजार में पीएसयू स्टॉक पे थोड़ा प्रेशर चल रहा है, यहाँ पे आपको होल्ड टाइट करने की जरूरत है। आप देख सकते हो पिछले पाँच दिनों की बात कर ले स्टॉक में कुछ खास तेजी नहीं है, बस एक परसेंट के रिटर्न है। पिछले एक महीने की बात कर ले स्टॉक में डेढ़ परसेंट गिरावट हो चुका है और शेयर में अभी बेरिश रैली ही बना हुआ है। इस तरह से स्टॉक नीचे ही जा रहा है। तो कहाँ तक स्टॉक गिरेगा ये भी जानने की कोशिश करेंगे आगे चार्ट पैटर्न पे। छह महीने की बात कर ले तो आप देख सकते हैं बयालीस परसेंट स्टॉक में रिटर्न है, अच्छा रिटर्न है। टॉप से बॉटम स्टॉक लगभग बीस परसेंट गिर चुका है। गूगल पे पंद्रह परसेंट ही दिखा रहा है, लेकिन लगभग यहाँ पे बीस से बाईस परसेंट स्टॉक में करेक्शन हो चुके हैं। एक साल की बात कर ले तो आप देख सकते हैं स्टॉक में तीन सौ परसेंट प्रॉफिट है। शेयर ने बहुत ही अच्छा रिटर्न्स निकाल कर दे रखा है। एक बात ध्यान रखिएगा, इन्वेस्टर्स इस रेंज में बहुत ज़्यादा पैनिक करते हैं और अपने शेयर को सेल करके निकाल देते हैं। और यहाँ से जब भागना स्टार्ट किया स्टॉक देख सकते हैं कितना अच्छा भागा। अभी यहाँ पे गिर रहा है, उसी प्रकार यहाँ पे आपको पेशेंस रखने होंगे। अगर इस जगह पे अगर आप बोर हो जाएंगे, पैनिक करेंगे, शेयर को सेल कर देंगे तो आपका शेयर यहाँ पे प्रॉफिट निकाल कर नहीं देगा। तो इसलिए होल्ड भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब स्टॉक बहुत ज़्यादा रिटर्न्स निकाल कर दे देता है तो वहाँ पे हर कोई इसके पीछे पड़ जाता है। नीचे आएगा तब जाके इसमें एंट्री निवेशक लेंगे। निगेटिव करने के लिए, गिराने के लिए आपने देखा होगा फिलिप कैपिटल 130 का टारगेट दिया था शेयर में, समझ रहे हैं। तो गिराना हर कोई चाहता है, बस पेशेंस रखेगा तभी स्टॉक रिकवर करेगा, क्योंकि जब गिरेगा तो फिर ज़बरदस्त एंट्री भी होगा। तो इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा होल्ड करने की जरूरत है। एंड एनालिस्ट भी यहाँ पे अच्छा एक्सपेक्ट कर रहे हैं, रिवर्सल करेगा तो 290 तक के टारगेट निकाल कर देगा। थोड़ा पेशेंस यहाँ पे बनाए रखने की जरूरत है। अब देख सकते हो बाजार बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आईटी की वजह से निफ्टी फिफ्टी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पे यूएस बाजार की बात कर ले, ये भी नॉर्मल यहाँ पे प्रॉफिट निकाल दे रखा है। तो कारोबार यहाँ पे ठीक हो रहा है और मार्केट में बुलिश रैली बना हुआ है। 119 लाख की क्वांटिटी टोटल ट्रेड होता है, जिसमें 32 परसेंट स्टॉक में डिलीवरीज उठा लिए गए हैं। इस प्रकार से इसमें खरीदारी देखने को मिल रहा है दोस्तों। एंड बीएसई पे 22 लाख की क्वांटिटी है, तो थोड़ा क्वांटिटी अभी यहाँ पे कम हो चुका है। इसके पीछे का जो बड़ी वजह है वह है सभी होल्ड कर चुके हैं एंड जिसे प्रॉफिट बुकिंग करना था वह यही सब लेवल में प्रॉफिट बुकिंग किया है। और अब यहाँ पे स्टॉक बहुत नीचे आ चुका है, तो धीरे धीरे अब इसमें खरीदारी होगा और जैसे शेयर इस रेंज को ब्रेक करता है फिर यहाँ पे अच्छा रिटर्न्स आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट टारगेट की बात के लिए 270 रहने वाला है। तो शेयर का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आप समझ लीजिए। इसका जो रेजिस्टेंस है 250 का है। जब शेयर 250 को ब्रेक करता है टारगेट 270, देन टारगेट 280, फिर यहाँ से डायरेक्ट स्टॉक पहुँच जाएगा 300 के पास। इस तरह से आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो एक बार ब्रेकआउट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। 270 ब्रेक करने के बाद स्टॉक रुकेगा नहीं। एंड सपोर्ट की बात कर ले, इसका सपोर्ट है 230 का, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ से स्टॉक सपोर्ट ले रहा है, बहुत ही अच्छी बात है।
अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो फिर गिरावट यहाँ पे ज़्यादा होगा। अभी शॉर्ट टर्म निवेशक को थोड़ा इंतजार करना चाहिए। एंट्री लेने से पहले एक बात ध्यान रखिए कि आपका कितना होल्ड करने का टाइम है। ये अगर आप सोच लेते हैं तो फिर अच्छा रिटर्न यहाँ पे मिलेगा। शॉर्ट टर्म के लिए एंट्री लेना चाहते हैं तो थोड़ा इंतजार कीजिए, कुछ और भी अपडेट आने वाले हैं, उसके बाद एंट्री बनेगा या ब्रेकआउट होता है 250 तो फिर आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। बाकी लॉन्ग टर्म निवेशक एंट्री लेकर होल्ड यहाँ पे कर सकते हैं। पूरा पैसा एक बार ना लगाएं, जैसे जैसे स्टॉक गिरता है या ब्रेकआउट होता है उसके बाद पैसा इसमें आप डालते जाएँ। इस तरह से अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो स्टॉक आपको अच्छा रिटर्न यहाँ पे निकाल कर देगा दोस्तों। तो शेयर का बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, बाय चांस अगर ब्रेक कर देता है तो शेयर फिर बहुत ज़्यादा नीचे गिर सकता है एंड नेक्स्ट 200 का लेवल यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पे संभालना स्टॉक को बहुत ज़्यादा जरूरी भी है। कंपनी की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट देखने को मिल रहा है। कंपनी फंड का प्लान बहुत ही बड़ा बना रहा है। अभी रिसेंटली आपने एक अपडेट देखा होगा जिसमें कि 5000 करोड़ कंपनी फंड करने वाली है और इस बार का जो अपडेट है वो बहुत ही बड़ा फंड को लेकर है, बहुत ही बड़ा अपडेट है। क्यों फंड कंपनी करना चाहती है? Support it future capital requirement and lending for renewable energy project. जो प्रोजेक्ट आने वाला है रिन्यूएबल में उसको अच्छे से फाइनेंस करने के लिए, उसको ग्रोथ देने के लिए अच्छा सा फंड रेज करेगा, तभी यहाँ पे बात बन सकता है। और यह फंड रेज एफपीओ भी लेकर आ रहा है, काफ़ी सारे तरीके से कंपनी फंड रेज करने वाली है। टोटल फंड रेज यहाँ पे आप देख सकते हो चौबीस हज़ार दो सौ करोड़ टोटल इरेडा यहाँ पे फंड रेज करने वाला है। तो एक बड़ा अपडेट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आगे आप देख सकते हो नवंबर एंड फरवरी तक में यहाँ से काफ़ी सारे अपडेट आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो इसलिए इस जगह पे इन्वेस्ट कर रखे हैं तो पेशेंस आपको टाइट होल्ड करने की जरूरत है, क्योंकि काफ़ी सारे अपडेट अभी आपको देखने को मिल रहे हैं। एंड रिसेंटली पाँच हज़ार करोड़ कंपनी एफपीओ से फंड रेज कर रहा है और आने वाले अपडेट में काफ़ी सारे बॉन्ड्स हो गया, क्यूआईपी हो गया, राइट इशू होगा, ये सबसे लेकर कंपनी फंड रेज करेगा। टोटल चौबीस हज़ार दो सौ करोड़ के फंड रेज होने वाले हैं। तो दोस्तों एक अच्छा खबर है, गुड न्यूज़ है, लेकिन बहुत सारे लोग इसे नेगेटिव लेते हैं क्योंकि प्रमोटर्स भी यहाँ पे अपने शेयर को थोड़ा सेल करते हैं, तो इस वजह से भी स्टॉक में प्रेशर थोड़ा बन जाता है। तो गिरने के पीछे ये भी एक वजह है, जैसा कि आपने देखा पाँच हज़ार करोड़ एफपीओ लेकर आ रहा है, तो इसमें कहीं ना कहीं प्रमोटर भी अपना शेयर को सेल करेगा, तो इसलिए भी थोड़ा वीकनेस देखने को मिल जाता है। चौबीस हज़ार दो सौ करोड़ का फंड रेज कंपनी करने वाली है और ये अपडेट निवेशक को बहुत ही पसंद आने वाला है, लेकिन लॉन्ग टर्म में, क्योंकि फंड रेज कर कर कंपनी क्या करेगी, बिजनेस करेगी और फिर लोन बुक में इसका वृद्धि देखने मिलेगा, फिर कंपनी को अच्छा प्रॉफिट होंगे। तो इसलिए इन्वेस्ट कर रखे हैं तो पेशेंस यहाँ पे आपको उसी प्रकार से रखने की जरूरत है। और किसी भी कंपनी में अगर लॉन्ग टर्म जाना है तो उसका फंडामेंटल का अच्छा होना बहुत ज़्यादा जरूरी है एंड फ्यूचर में कंपनी का बिजनेस उसी प्रकार से ग्रोथ में आना चाहिए। तो रिन्यूएबल में कंपनी काम कर रही है तो फ्यूचर में अच्छा ग्रोथ रेट तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो इसलिए इसमें आप दो साल तीन साल इस प्रकार से भी आप होल्ड कर सकते हैं। रिसेंटली स्टॉक में बहुत अच्छा रिटर्न्स मिल रखा है, तीन सौ परसेंट लगभग रिटर्न मिला हुआ है। शेयर बत्तीस रुपये से बत्तीस रुपये का आईपीओ था, साठ पे लिस्टिंग हुआ था, उसके बाद पैसा यहाँ पे स्टॉक ने काफ़ी गुना कर दिया, मल्टी बैगर रिटर्न्स निकाल दे रखा है। तो इसलिए भी धीरे धीरे रिटर्न्स मिलेगा। अब इतना अच्छा तेजी आया हुआ है, थोड़ा आराम करेगा, थोड़ा रेस्ट करेगा, उसके बाद फिर बिग इसमें रैली देखने को मिलेगा। तो पेशेंस यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा रखने की जरूरत है। तो स्टॉक का फंडामेंटल अच्छा है, लॉन्ग टर्म के लिए आप डेफिनेटली जा सकते हैं। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.